हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं विक्रम और आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं और इस क्वेश्चनों में हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप स्क्रीन में देख ही पा रहे हैं कि आज हम आरएस के पेपर में जो 27 तारीख का जो पेपर लगा था, उस पेपर में जितने भी साइंस से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों पर हम यहाँ से चर्चा करने वाले हैं और वीडियो में आप एंड तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको इन क्वेश्चनों का मालूम हो सके कि जो मैंने आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाया था, क्या उस कंटेंट में से आपको क्वेश्चन देखने को मिले हैं क्या। चलिए दोस्तों, सेशन को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि एक नंबर का क्वेश्चन हमें देख ही पा रहा है और इसमें बताना है हमें कि बायोमास का उल्टा पिरामिड पारिस्थितिकी तंत्र में पाया जा सकता है। आरएस की परीक्षा में 27 तारीख के पेपर में यहां से क्वेश्चन देखने को मिला था कि बायोमास का उल्टा पिरामिड कहां बनता है। बायोमास का उल्टा जो पिरामिड बनता है ना, वो कहां बनता है? समुद्र में बनता है। कहां बनता है? कुछ इस प्रकार का बायोमास का जो पिरामिड होता है वो कहां बनता है? समुद्र में मिलता है। बाकी अन्य सभी जगहों में इसका पिरामिड सीधा बनता है। चलिए तो क्वेश्चन का सही जवाब आप बता ही पाए होंगे। इसी प्रकार अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है, ट्राइसोमी 21 को निम्नलिखित निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? ट्राइसोमी 21 को हमें यहां से बताना था कि उसे किस नाम से जाना जाता है, ऐसा हमें यहां से बताना था। चलिए तो देखिए, बताने की कोशिश करिएगा कि सही जवाब क्या हो सकता है। देखो, अक्सर ऑफलाइन क्लास में मैंने आपको इस बात को क्लास में शेयर किया आपके पास कि आपके पास एक तो तेरहवां गुणसूत्र की जोड़ी हो, एक आपके पास अट्ठारहवें गुणसूत्र की जोड़ी हो और एक इक्कीसवें गुणसूत्र की जोड़ी हो। जो तेरह साल, जो तेरह नंबर का जो गुणसूत्र होती है, यदि इसकी पुनरावृत्ति हो जाती है, मतलब दो गुणसूत्रों की जगह वहां एक डबल होने लग जाता है, मतलब गुणसूत्रों की संख्या उसमें कितनी बढ़ जाती है? एक बढ़ जाती है। ओवरऑल टोटल गुणसूत्रों की बात करें तो छियालीस होते हैं, यहां एक और बढ़ रहा है तो वहां कितने हो जाएंगे? सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं। लेकिन जो तेरहवें नंबर की गुणसूत्र की जो पुनरावृत्ति होती है उसे कहते हैं पर कौन सा? पटाऊ सिंड्रोम। क्या कहते हैं? पटाऊ सिंड्रोम। क्या कहते हैं? पटाऊ सिंड्रोम। और 18 वाले को कहते हैं, 18 में भी वही कहानी है, 18वें नंबर का जो गुणसूत्र होती है उसमें भी क्या हो जाती है? पुनरावृत्ति हो जाती है, एक गुणसूत्र बढ़ जाता है, तो हम उसको कहते हैं डाउन सिंड्रोम। क्या कहते हैं? Down syndrome. और एक होता है इक्कीसवां, ओ सॉरी, अठारहवां होता है कौन सा? एडवर्ड सिंड्रोम। कौन सा होता है? Edward syndrome. और इक्कीसवें में वही कहानी है जो दोनों के ऊपर वाले में दोनों में पड़ा है, यानी कि इसमें जो होता है वो होता है कौन सा? वो होता है कौन सा?
21वें में होता है कौन सा? डाउन सिंड्रोम। कौन सा होता है? डाउन सिंड्रोम होता है। 21वें गुणसूत्रों की, यदि 21वें गुणसूत्र की पुनरावृत्ति के बारे में हमें यहां से पूछा ना, पूछा है ना, तो सही जवाब होगा कौन सा? यहां से हमारा डी यहां से सही जवाब होने वाला है कि यदि 21वें गुणसूत्र की पंद्रह पुनरावृत्ति हो जाए, यानी कि ओवरऑल टोटल गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? 46 होती है, जिसमें भी 21 नंबर की जो जोड़ी होती है गुणसूत्रों में, यदि वो एक बढ़ जाता है, यानी कि ओवरऑल कितने हो जाएंगे? 47 गुणसूत्र हो जाएंगे। किस गुणसूत्र की जोड़ी में परिवर्तन हुआ? 21वीं जोड़ी की जो गुणसूत्री है, गुणसूत्री जो प्रारूप होता है उसमें 21 नंबर का जो जोड़ा होता है, यदि उसमें परिवर्तन हो गया तो उसे अपन कहते हैं क्या? Down syndrome. और अक्सर इस चीज को मैं मेरे ऑफलाइन क्लास के स्टूडेंट है उसमें ऐसे शेयर करता हूं कि जो आपकी जो गर्लफ्रेंड होती है उसको आप 13 साल की उम्र में पटा लेते हो, 18 साल की उम्र में आपको दुनियादारी का नॉलेज हो जाता है तो उसको छोड़ देते हो, और 21 साल, 21 साल की जो उम्र होती है उसमें क्या हो जाती हो, आप डाउन पड़ जाते हो। 13 साल की उम्र में पटाया, 18 में एंड किया और 21 में डाउन पड़ गए। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं इस बात का। तो सही जवाब होगा कौन सा? डी हमारा यहां से सही जवाब होता। चलिए अगला प्रश्न है, जापानी इंसेफेलाइटिस का कारक विषाणु शरीर के किस हिस्से को संक्रमित करता है? इंसेफेलाइटिस का मतलब होता है दिमागी बुखार। क्या होती है? दिमागी बुखार। और जो दिमागी जो बुखार होती है ना, वो किसको प्रभावित करती है? वो मस्तिष्क को प्रभावित करती है। तो सही जवाब होता है यहां से कौन सा? सी हमारा यहां से सही जवाब होता। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 4 नंबर का क्वेश्चन हमें दिया गया है, संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी मुख्यतः है। जिन स्टूडेंटों ने मेरे नोट्सों को प्राप्त किया है उन नोट्सों में हूबहू यहां से क्वेश्चन देखने को मिला है, चाहे से तो आप टॉपिक उठाकर देख सकते हैं। नीचे पीडीएफ का लिंक दिया गया है, वहां सामान्य विज्ञान के संपूर्ण नोट्स आपके लिए अवेलेबल है। एक बार आप उन नोट्सों को प्राप्त करके टॉपिक उठाएं, गैसों वाला टॉपिक, और उस गैसें वाले टॉपिक में आपको ऐसे के ऐसे क्वेश्चन मिलेगा। ये आपको हूबहू जहां से ऑप्शन भी अलग नहीं है, तो चाहे तो आप ट्राई लेके देख सकते हैं इस बात को कि क्वेश्चन आपको मिला था ऑप्शनों में या नहीं मिला था आपके पास। तो इसे छोटी-छोटी जानकारियों को आपने, मैंने साहब मेरे देखो जि-, जितने भी नोट्स आपके पास अवेलेबल हैं उनको मॉडरेट तरीके से आपको क्या अरेंज किए गए, अरेंज किए गए हैं और उनके आधार पर ही मैं प्रत्येक टॉपिक को पढ़ाता हूं। तो वहां से आपको टॉपिक में एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा था कि एक तो होती है देखो सीएनजी गैस और एक होती है कौन सी? एलपीजी गैस। कौन सी होती है? एलपीजी। अक्सर स्टूडेंट इन दोनों में एक ही बात समझता है, लेकिन ये होने को दोनों अलग-अलग गैस होती हैं। सी एलपीजी जो गैस होती है उसको कहते हैं लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कहते हैं। सीएनजी जो गैस होती है संपीड़ित प्राकृतिक गैस कहते हैं। इसके पूरे नाम के यदि बारे में पूछा जाए तो लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसे कहते हैं और सीएनजी कहते हैं किसे? संपीड़ित, संपीड़ित नेचुरल गैस इसे कहते हैं। किसके बारे में पूछा? संपीड़ित प्राकृतिक गैस के बारे में पूछा। तो संपीड़ित जो प्राकृतिक गैस का जो बनाने का जो प्रारूप होता है वो किस किस से बना होता है? एक तो इसमें क्या मिलाया जाता है?
मीथेन मिलाया जाता है और मीथेन के साथ इसमें कुछ मात्रा में क्या मिलाया जाता है? एथेन की मात्रा मिलाई जाती है। इसके अलावा एलपीजी के बारे में पूछा जाए ना तो एलपीजी में एक तो होता है क्या? आइसोब्यूटेन। क्या होता है? एक तो आइसोब्यूटेन मिलाया जाता है, एक ब्यूटेन की मात्रा मिलाई जाती है और एक प्रोपेन की मात्रा मिलाई जाती है। किसकी मात्रा मिलाई जाती है? प्रोपेन की मात्रा मिलाई जाती है। इन तीनों से तो कौन सी गैस बनती है? एलपीजी। और इन दोनों गैसों के मिलने से कौन सी बनती है? सीएनजी। और इनमें भी कौन सी प्रमुख है? मीथेन प्रमुख है। तो प्राकृतिक गैस का मुख्यतः क्या पाया जाता है? इसमें मीथेन की मात्रा पाई जाती है। सही जवाब चार नंबर के क्वेश्चन का सही जवाब होता ए हमारा यहां से सही जवाब होता। यदि आगामी प्रतियोगी परीक्षा में यदि एलपीजी के बारे में यदि आपसे पूछा जाता है तो एलपीजी के बारे में भी बता सकते हैं कि ब्यूटेन और प्रोपेन, ब्यूटेन में भी एक तो आइसोब्यूटेन होता है, एक ब्यूटेन होता है, एक प्रोपेन होता है, और सीएनजी में मीथेन और एथेन होता है। और घरों के जो रसोई जो होती है उस रसोई में जो सिलेंडर हम उपयोग लेते हैं उसमें जिस गैस का उपयोग करते हैं जिससे रिसाव का हम पता लगा लेते हैं, जैसे उस गैस, उस गैस का रिसाव होने लगता है तो हमें मालूम हो जाता है, तो उसमें मिलाया जाता है मरकेप्टेन। क्या मिलाया जाता है? मरकेप्टेन, मर, मरकेप्टेन मिलाया जाता है। चाहे तो आप अपनी नोटबुक में भी आप इस बात को लिख सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न भी आपको नोट्सों में यूबहू मिलने वाला है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन वसा घुलनशील होता है। जो स्टूडेंट मेरे नोट्सों को प्राप्त किया है वो यदि कंटिन्यू यदि टॉपिक टू टॉपिक स्टडी कर रहा है उस बात को इस माल इस बात ये आपको वहां से क्वेश्चन मिल ही जाएगा। तो हमें यहां से बताना था कि कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील होता है। दो विटामिन होते हैं, एक तो होता है जल विलय जो जल में घुलता है और एक होता है वसा विलय जो वसा में घुलता है। जल में घुलने वाले जो विटामिन होते हैं वो जल में घुलने वाले विटामिन होते हैं, एक तो कौन सा होता है? बी होता है और एक होता है कौन? सी। और जो वसा विलय जो विटामिन होते हैं एक तो ए होता है, एक आपके पास डी होता है, एक ई होता है और के होता है। ये चार विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं और बी और सी किस में घुलनशील होते हैं? जल में घुलनशील होते हैं। ऐसे कि ऐसे आपको नोट्सों की जो पीडीएफ अवेलेबल करवाई गई थी उसमें आपके पास विटामिन्स के टॉपिक में चाहें तो आप उठाकर देख सकते हैं। विटामिन्स के टॉपिक में आपको ऐसे के ऐसे क्वेश्चन नोट्सों में मिल ही जाएगा। तो वसा में घुलनशील कौन सा? बी बारह, ये बी है ना, विटामिन बी, इसके जितने भी प्रकार होते हैं, बी वन होता है, बी टू होता है, बी थ्री होता है, बी फाइव होता है, बी सिक्स होता है, बी सेवन होता है, बी नाइन होता है और बी बारह होता है। जितने भी प्रकार होते हैं वो सारे के सारे किस में घुलते हैं? जल में घुलते हैं। तो विटामिन बी बारह तो किस में घुलता है? जल में। और डी किस में घुलता है? वसा में। तो ए ऑप्शन तो यहाँ से गलत होता। बी ऑप्शन को देखते हैं। बी में जो सी जो विटामिन है, सी विटामिन जल में घुलनशील होता है, ई किसमें? वसा में घुलनशील होता है। बी ऑप्शन भी इसका गलत होता है, हमें वसा के बारे में पूछा गया है। विटामिन ए और विटामिन सी, विटामिन ए तो वसा में घुलनशील होता है लेकिन विटामिन सी किसमें घुलता है? जल में घुलता है।
ठीक है, ये सी ऑप्शन भी इसका गलत है। और ए और डी, ए और डी दोनों विटामिन किसमें घुलनशील हैं? वसा में घुलनशील हैं। इतना इजी क्वेश्चन आपको परीक्षा में पूछा गया था। तो सही जवाब पाँचवें नंबर के क्वेश्चन का सही जवाब होता डी, हमारा यहाँ से सही आंसर होता। इसी प्रकार अगले प्रश्न को भी देखते हैं और अगले प्रश्न में दिया गया है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप में रोगी की दिल की धड़कन की ध्वनि डॉक्टर के कानों तक पहुंचती है, किसके द्वारा पहुंचती है? यह भी आपको एग्जाम में ही क्वेश्चन देखने को मिला था। जो डॉक्टर के जो गले में जो यंत्र लगा रहता है उस यंत्र को कहते हैं क्या? स्टेथोस्कोप। क्या कहते हैं उसे? स्टेथोस्कोप कहते हैं। और एक डॉक्टर के पास ब्लड प्रेशर मापने का होता है जिसे, जिसे कहते हैं स्फेग्मोमैनोमीटर कहते हैं, जो ब्लड प्रेशर को मापता है। स्टेथोस्कोप इसके द्वारा दिल की धड़कनों को सुना जाता है। किसको सुना जाता है? दिल की धड़कनों को सुनने के लिए जो यंत्र हम काम में लेते हैं वो कौन सा होता है? स्टेथोस्कोप होता है। इसके अलावा जिस यंत्र को देखकर आप डॉक्टर का अनुमान लगा लेते हैं ना कि यार ये डॉक्टर है, जो उसके गले में लगा रहता है, वो उसे, उसे अपन क्या कहते हैं? स्टेथोस्कोप ही कहते हैं। और स्टेथोस्कोप के द्वारा जो दिल से जो ध्वनि निकलती है, पहले निकलती है लब और दूसरी निकलती है डब, इन दोनों ध्वनियों को सुना जाता है इस यंत्र के द्वारा। तो ये ध्वनि के परावर्तन के सिद्धांत पे काम करता है, उससे ध्वनि टकराती है और टकराने के पश्चात हमें सुनाई देती है उस यंत्र के द्वारा। तो ध्वनि का वो कौन से सिद्धांत पे काम करता है? ध्वनि के परावर्तन के सिद्धांत पे काम करता है। सही जवाब होता छह नंबर का ए यहां से सही जवाब होता। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दुर्दम मलेरिया, यानी कि मलेरिया की जो खतरनाक जो स्टेप होती है उस स्टेप को कहते हैं दुर्दम मलेरिया। ये किसके द्वारा होता है? ये होता है प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम के द्वारा। किसके द्वारा होता है? प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरस के द्वारा होती है और ये मलेरिया की खतरनाक स्थिति होती है। तो सही जवाब सातवें नंबर के क्वेश्चन का सही आंसर होता, यहां से भी हमारा सही जवाब होता। इसी प्रकार अगले प्रश्न की तरफ भी बढ़ते हैं। जैसा कि आठवें नंबर के क्वेश्चन में हमें दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जूनोटिक, जूनोटिक रोग नहीं है। तो जूनोटिक के बारे में समझना था कि जूनोटिक होता क्या है। जूनोटिक रोग उस रोग को कहते हैं जो रोग पहले किसमें हो, पहले किसी ना किसी जानवर में या किसी ना किसी पशु में प्रवेश करे, उसका जो भी रोग है वो पहले किसी ना किसी पर, पशु में प्रवेश करे और किसी ना किसी पशु या किसी आदिम मनुष्य में होने के पश्चात वो मनुष्य के शरीर में यदि वो रोग उत्पन्न करता है तो उसको कहते हैं अपन क्या, जूनोटिक रोग कहते हैं। यानी कि मनुष्य में पहुंचने से पहले वो किसी ना किसी दूसरे में फैला हुआ होना चाहिए। वो आदिम मनुष्य हो सकता है या जानवर वगैरह के बारे में भी आप यहां से कह सकते हैं। जैसे रेबीज के बारे में कहें तो रेबीज का वायरस सबसे पहले किसमें जाता है? पागल कुत्ते में जाता है। पागल कुत्ते में जाता है, और पागल कुत्ते में जाने के बाद मनुष्य में प्रवेश करता है। किसमें प्रवेश करता है? मनुष्य में प्रवेश करता है। तो पहले किसमें गया? कुत्ते में गया, फिर किसमें गया? मनुष्य में गया। तो ये तो जूनोटिक प्रकार का रोग होता है। यदि हम S R S A R S, यदि एस ए आर एस की बात करें तो कोरोना की जो पहली जो स्टेप थी उसे अपन पहले, बहुत पहले एक बार और आया था कोरोना के जैसे ही, जिसे हम एस आर एस कह रहे थे। और ये किसके द्वारा फैल रहा था? ये चमगादड़ के द्वारा फैल रहा था। तो पहले किसमें गया? चमगादड़ में गया। और चमगादड़ किसमें फैला रही थी? मनुष्य में फैला रही थी। तो ये भी कौन सा हो गया? जूनोटिक प्रकार का रोग हो गया। यदि प्लेग की बात करें तो जो प्लेग का जो होता है ना, ये प्लेग सबसे पहले किसमें जाता है? चूहे पर जो उपस्थित जो पिस्सू होते हैं उस पे पहुंचता है। यानी कि पहले तो किसमें पहुंचता है? चूहे में पहुंचता है। और चूहे के काटने पर किसमें पहुंचता है? तो मनुष्य में पहुंचता है। तो मनुष्य में पहुंचने से पहले कोई ना कोई उसका मीडिएटर होना चाहिए। जैसे इसमें चूहा हो रहा है, इसमें पागल कुत्ता हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है? चमगादड़ हो रहा है। डायरेक्ट मनुष्य को प्रभावित नहीं कर सकते हैं। उन रोगों को कहते हैं क्या? जूनोटिक रोग कहते हैं। तो ना तो हमारे पास ए सही जवाब होता, ना सी सही जवाब होता, और डी यहां भी सही जवाब नहीं होता, क्योंकि ये तीनों के तीनों ही क्या है? जूनोटिक प्रकार के रोग हैं। लेकिन म्यूकोरमाइसिस, म्यूकोरमाइसिस है ना, जो कोरोना के टाइम में आपने ऐसे सुना होगा कि श्वेत फंगस, फंगस के बारे में सुना होगा जो आंखों को इफेक्ट कर रहा था, उसी को कहते हैं म्यूकोरमा, म्यूकोरमा इकोसिस, म्यूकोरमाई इकोसिस कहते हैं इसको। तो सही जवाब होता कौन सा? सी होता। ये तो कवक के द्वारा होता है, डायरेक्ट मनुष्य को प्रभावित कर रहा है, जिसमें आंखें, उसमें आंखों पर उसका क्या पड़ रहा था? इफेक्ट पड़ रहा था। सही जवाब यहां से कौन सा होता? बी यहां से सही जवाब होता। नौ नंबर का क्वेश्चन जो आरएस के पेपर में पूछा गया, अंतिम क्वेश्चन था यह विज्ञान से रिलेटिव, जिसमें हमें पूछा गया था कि माता गर्भस्थ शिशु आरएच रक्त प्रकार विसंगति की समस्या उत्पन्न हो सकती है यदि माता है एवं उसका गर्भस्थ शिशु किसका है, मतलब खालिस्तान दे रखा था, और इन दोनों के बारे में पूछा गया था हमें। इस क्वेश्चन का सही जवाब बताने से पहले हमें एक बात को समझना होगा, जैसे कि पिता का रक्त वर्ग क्या है? आरएच पॉजिटिव है, और यदि उसका विवाह उसका विवाह आरएच नेगेटिव वाली महिला से हो गया तो इनकी, इनके दौरान पहली जो संतान पैदा होगी आरएच पॉजिटिव वाली, वो पहली संतान तो पैदा हो जाती है, लेकिन दूसरी संतान जो आरएच पॉजिटिव वाली पैदा होगी वो क्या होगी? वो जन्म लेने से पहले ही मां के गर्भ में ही उसकी मृत्यु हो जाती है, क्योंकि उस बच्चे की जो आरबीसी होती है उन आरबीसी को क्या, जो गर्भ होता है उस गर्भ में ही उस आरबीसी का नष्ट हो जाता है, जिसके कारण उस बच्चे की मृत्यु हो जाती है। तो उस स्थिति के बारे में हमें यहां से पूछा गया था कि देखो, किसी भी व्यक्ति का कुंडली मिलाई जाए या नहीं मिलाई जाए, लेकिन उसका रक्त वर्ग अवश्य मिलाना मिलाना चाहिए। पिता का तो होना चाहिए आर एच पॉजिटिव, महिला का, माता का क्या होना चाहिए, आर एच नेगेटिव। इस यदि इस प्रकार का जोड़ा यदि कहीं है तो उसका विवाह नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि उसके द्वारा पहली जो संतान पैदा होगी वो तो हो जाएगी, लेकिन दूसरी संतान क्या होगी, मृत्यु हो जाएगी दूसरी संतान, क्योंकि पहली संतान में आर एच जो नेगेटिव था, महिला का जो रक्त वर्ग था उसमें एंटीबॉडी नहीं बन पा रही थी, लेकिन जैसे ही उसमें बच्चा पैदा हुआ आर एच पॉजिटिव वाला, तो उसमें एंटीबॉडी बनना शुरू हो गई, जिससे दूसरे बच्चा पैदा करने में उनको समस्या पैदा हो रही थी। तो यहां से हमें पूछा कि इस स्थिति में क्या होता है, माता का रक्त तो कैसा होता है, आर एच नेगेटिव होता है, और बच्चे का कैसा होता है, आर एच पॉजिटिव होता है। और पिता के बारे में भी यदि पूछे जाए ना, तो पिता का भी कौन सा होगा, आर एच पॉजिटिव होगा। तो किसी भी विवाह युगल का यदि जेंट्स तो आर एच पॉजिटिव है और यदि गर्ल्स आर एच नेगेटिव है, उसका विवाह कभी भी नहीं करवाना चाहिए। कुंडली मिले या नहीं मिले, लेकिन उसका रक्त वर्ग अवश्य मिलना चाहिए, उसका रक्त वर्ग अवश्य मिलना चाहिए। यहां आप विसंगति देख ही पा रहे होंगे, जानते होंगे, अब इससे रिलेटिव बातें जान गए होंगे। तो अब आपके जीवन जीवन दैनिक जीवन में यदि ऐसी कोई समस्या आएगी तो पहले वही काम करेंगे आप। तो यहाँ प्रश्न में भी हमें कुछ इसी प्रकार की बातें पूछी गई थी कि माता गर्भस्थ शिशु आर एच रक्त प्रकार विसंगति की समस्या उत्पन्न हो सकती है यदि माता तो कैसी हो, आर एच नेगेटिव, और उसका गर्भस्थ शिशु कैसा हो, आर एच पॉजिटिव हो, तो वहां से विसंगति देखने को मिल सकती है। तो सही जवाब होता है यहां से कौन सा, मा, माता तो आर एच नेगेटिव हो, मारा माता तो आर एच नेगेटिव हो, तो आर एच सही तो आर एच हीन हो। तो अब हमें प्लस और माइनस नहीं दे रखा, तो अब क्या करेंगे, जिस रक्त वर्ग में आर एच पॉजिटिव प्रकार होता है उसमें अपन ऐसे कहते हैं, एक आपने प्रोटीन के बारे में सुना होगा, जैसे अपने पास ब्लड में विभिन्न प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं, albumin, globulin, fibrinogen, prothrombin, heparin, ऐसे विभिन्न प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं। लेकिन एक रिसस प्रजाति के बंदर में सबसे पहले खोजा गया था। तो यदि उस प्रोटीन की मात्रा यदि ब्लड में पाई जाती है तो आर एच पॉजिटिव होता है, और यदि वो नहीं पाया जाता है तो वो कैसा होता है, आर एच हीन होता है, मतलब माइनस होता है, मतलब उसके पास नहीं होता है। तो आर एच माइनस है तो माइनस का मतलब हीन होगा, तो सहित वाले तो ऑप्शन कर चुके थे, ये तो कर चुके थे। अब आर एच हीन ये तो सही होता, मतलब उसके पास प्रोटीन नहीं है तो उसके कारण वो माइनस हो गया, मतलब हीन हो गया, उसके पास नहीं है। और बच्चा कैसा होगा, आर एच पॉजिटिव, मतलब सहित वाला होगा, आर एच जिसमें पाया जाता है, आर एच फैक्टर जिसमें पाया जाता है। सही जवाब होता कौन सा, सी होता। तो इतनी बातों को आपने जाना होगा। इसी प्रकार यूपीपीसीएस के पेपर में भी जितने भी साइंस के रिलेटिव क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी मैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। उनमें भी बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं जो हमारे क्लास वर्क के जो नोट्स आपको पास अवेलेबल करवाए गए थे और वैसे पीडीएफ के माध्यम से भी आपको अवेलेबल करवाए गए थे, उनमें हूबहू वहां से मटेरियल देखने को मिला है। तो उन बातों को भी हम नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं वहां से। तो आज के लिए इतना ही, तो फिर मुलाकात करता हूं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी साथियों का तहे दिल से धन्यवाद।